दोस्तों मैं आज आपको सुनाने जा रहा हूं बर्दो की बारी का एक किस्सा तो सुनिए बर्दो की बारी का एक किस्सा बर्दो की बारी उस दिन फूल कर कुपपा हो गई थी जब उसके लड़के ने अंग्रेजी पॉयम परत्युक्ता में तिर्टियस्तान प्राप्त किया देहराधून के सेंट फराटा इंटरनेशनल स्कूल में अध्यनरत बच्चों के मुखार बिंद से जब भी वो अंग्रेजी भासा के सब सुनती तो बड़ी ही गौरवान भी थो उड़ती पिछली बार जून की छुट्टियों में बच्चों को गाउं लेकर गई तो एक बच्चे में ही आपस में बच्चे अनाप सनाप गड़वाली बोलना सीख गए बच्चे जो ठहरे किसी भी चीज को जल्दी पकड़ लेते हैं गाउं में जब बच्चों ने भरतु की बारी के किसी जेड़ जी को अन्य बच्चों की देखा देखी में बोड़ा जी बोला तो वो बहुत चुर गई बोली अरे बेकुपो अंकल नहीं बोल सकते क्या बच्चे गाउं के माहूल में इतना मगन हो गए कि सेंट फराटा स्कूल की अंग्रेजी गाउं के माहूल में खराटे मारने लगी बच्चों की हिंदी में भी पहाड़ी टंग नजराने लगी बच्चे बोलने लगे कि मम्मी मम्मी हम पूणों में बांदर हकाने जा रहे कभी बोलने लगे कि हम दादी के साथ गोरू चराने जा रहे भर्तु की बारी ये सब सुनका कहने लगती तभी तो नहीं लाती मैं इनको गाउं में दो दिन में हवा लग जाती है गाओं की, बिगड़ गे साले, बच्चे कभी मली खोला, कभी मुली खोला, कभी पली खोला, कभी पदान खोला, सुबह से साम धमा चौकडी मचाते रहते, गाओं में आकर पहली बार उन्होंने सजी पारस्तिती की तंतर देखा था, जहां जोगात्मक जो अन्वाओ था उनको गाओं महीं मिला, उनको गाओं अभभाने लगा था, गाओं की हर एक विसय बस्तु में ज्यान का पिटारा था, दरसल गाओं ही जीवन की परियोग साला था, पर गाओं में अंग्रेजी नहीं थी, अंग्रेजी सराप तो बहुत थी, पर अंग्रेजी भासा नहीं थी जिस वजह से लोग बच्चों की अंग्रेजी दुरुस्त करने के लिए नजदी की कस्वों के अंग्रेजी स्कूलों में बच्चों को रख रहे था भर्तु की बारी भी चाती थी कि उसके गुगुती बसूती क्या खांदी न सीख करके जोनी गाउं में से बीरू ही जानता था इसलिए उससे हर कोई डरता था भर्तु की बारी को न तो गाउं पसंथा ना गाउं के लोग ना गाउं की बोली भासा देरादून जाकर वो एक्स्क्यूज मी प्लीज एक्चुली कल्चर पल्चर जैसे सब सीखती रहती थी उसे अब हिं इंडिगर प्रैस क्या चल रहा वल जब वो भाव बताता तो वो कहती सही सही लगाओ ब्रो हम तो डेली के कस्टमर ठहरे